जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली है कि ssc gd की तैयारी कैसे करें। देखो क्यों ये बता रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो इस समय से या तो कोई तैयारी करता नहीं है, नोटिफिकेशन का इंतजार करता है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो तैयारी करते हैं लेकिन उनके पास में सही मार्गदर्शन नहीं होने के कारण वो अंत में जाके रह जाते हैं, चाहे एक नंबर से रहो, दो नंबर से रहो, चार नंबर से रहो, पांच नंबर से। मैं आपको बताऊं, वो वो बच्चे होते हैं जो बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन उनका क्या होता है, एक तो बुक सिलेक्शन गलत होता है, एक सबसे पहले किसकी तैयारी करना ये गलत होता है, समझ गए। क्या अभी पढ़े, क्या बाद में पढ़े, किस सब्जेक्ट को ज्यादा वैल्यू करना है, किसको कम वैल्यू करना है, कौन सी चीजें अभी से प्रिपेयर करनी है, कौन सा टेक्स्ट बुक हमको अभी लगाना चाहिए। देखिए बहुत सारे आप जो यूट्यूब या सोशल मीडिया की जो दुनिया है, इनमें हर बंदा कोई ना कोई कुछ ना कुछ चीजें रिकमेंड करता है और आप उनमें से किसी भी चीज को फॉलो करके शुरू कर देते हो। लेकिन उससे पहले जो भी आपको रिकमेंड करता है आप उसके बारे में पूरी जानकारी भी रखो कि क्या ये बता रहे हैं वाकई में इसमें सत्यता है। ठीक है लाडलो, मैं ssc gd को ऑब्जर्व कर रहा हूं 2011 से। ठीक है, मैं एलिजिबल तो नहीं हुआ था 2011 में ssc gd का पेपर देने के लिए, लेकिन मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं क्योंकि 2012 में मैं एक अकेडमी में तैयारी करता था। तो इस समय से मैं ssc gd के पीछे, और आज मैं हिंदुस्तान में सिर्फ ssc gd के बेस के लिए जाना जाता हूं, क्योंकि आपने देखा होगा इस चैनल पर सब कुछ ssc gd का है, इसके अलावा और किसी को टारगेट करता ही नहीं। क्यों? क्योंकि मैं ssc gd के बारे में सब कुछ जानता हूं, इसीलिए मैं इसके बारे में बच्चों को एडवाइस करता हूं, नहीं तो मैं करता नहीं। जिस भर्ती के बारे में मुझे बहुत अच्छे से नॉलेज नहीं होता मैं उसकी एडवाइस नहीं करता। अगर आप ssc gd में सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो मैं यहां से लेकर अब तक आपको सबसे ज्यादा किस चीज की आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए, कैसे तैयारी करनी है। देखिए अभी आपके पास में लगभग छह माह का समय है। क्यों? फरवरी और मार्च में पेपर है। मैं आपको एक चीज बता देता हूं कि आज तक उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन हुआ है ssc gd में फाइनल, जो लगभग छह महीना या पांच महीना तैयारी किए हैं। एक महीना, दो महीना, चार महीना तैयारी से कभी भी किसी भी बच्चे का सिलेक्शन नहीं हुआ है। इस बात को आप गांठ बांध लो। तो अगर आप इंतजार कर रहे हैं नोटिफिकेशन का कि नोटिफिकेशन आएगी तब तैयारी करेंगे, नोटिफिकेशन की डेट है कि नोटिफिकेशन कब आएगी, दिसंबर में, नवंबर में। लेकिन मैं आपको बताऊं पिछली बार क्या हुआ था, दिसंबर की डेट थी नोटिफिकेशन की और दो महीने पहले ही नोटिफिकेशन आ गई। तो इस बार भी पॉसिबल है, हो सकता है, क्योंकि नोटिफिकेशन कैलेंडर में सिर्फ इतनी दी हुई है कि अब तक आ जाएगी, वो अंतिम तिथि होती है, उसके आसपास तो आ ही जाती है, उससे पहले आ सकती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब आप अगर तैयारी कर रहे हैं, आप सभी को सब्जेक्ट का सबको पता है कि इसमें चार सब्जेक्ट है, इंग्लिश और हिंदी कॉमन है। चार सब्जेक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट क्या है? मैथ्स और रीजनिंग, ये सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। क्यों है? क्योंकि ये दो सब्जेक्ट है जिसमें आप टोटल नंबर कवर कर सकते हैं।
और ये सबसे हार्ड सब्जेक्ट भी जो बच्चा रहता है वो इन्हीं के कारण रहता है, जिस बच्चे का सिलेक्शन होता है वो इसी के कारण होता है। इसके अलावा अगला सब्जेक्ट आता है हिंदी। आपको लगता होगा कि हिंदी में तो सभी समान होते हैं, बिल्कुल, क्योंकि हिंदी इसकी इतनी आसान होती है। आप हर रोज क्लास देखते हैं आठ बजे वाली, तो आपको पता चल गया होगा कि हिंदी की जो क्लास होती है बिल्कुल आसान होती है। हिंदी में इसमें जो क्वेश्चन आते हैं बहुत आसान प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। तो ये मेरे डिसाइड नहीं कर सकता, क्योंकि इसमें लगभग लगभग बच्चे जो जिनकी हल्की फुल्की कम तैयारी भी होती है ना, उनका भी स्कोर काफी अच्छा हो जाता है। अगला सब्जेक्ट आता है जीके और जीएस। हाँ, इस सब्जेक्ट के लिए आपको तैयारी चाहिए। अब आपको इस समय यह ध्यान रखना है कि किस सब्जेक्ट को अभी से तैयार करें और उस सब्जेक्ट में क्या चीज अभी से तैयार करें। सबसे पहले आपका बुक सिलेक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए। सबसे पहले जरूरी है आपके पास में बुक हो ओल्ड पेपर की, ठीक है। ओल्ड पेपर, ओल्ड पेपर की बुक इसलिए ताकि आपको उससे सिलेबस का अनुमान हो कि किस प्रकार का सिलेबस ssc gd में आता है, किस टॉपिक के या किस प्रकार के क्वेश्चन आपके पास में आते हैं। ओल्ड पेपर की बुक आपके पास में होना बहुत जरूरी है। बाहर जाके बोल आवाज कर रहे हैं बहुत ज्यादा। ओल्ड पेपर की आपके पास में बुक होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आपके पास में ओल्ड पेपर की बुक नहीं होगी तब तक आपको आइडिया ही नहीं होगा कि ssc gd का पेपर किस प्रकार का बनता है, किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। इसीलिए सबसे पहले जब मैंने बुक लॉन्च की थी तो बुक लॉन्च की थी ओल्ड पेपर की। इसमें ssc gd 2023 वाले 40 पेपर है पूरे के पूरे ओरिजिनल विथ हस्तलिखित सॉल्यूशन, यानी नए नए तरीकों से सारा अपडेटेड वर्जन है। ये आप Flipkart से ले सकते हैं, ठीक। ये बुक तो हर एक बच्चे के पास में होनी ही चाहिए। Flipkart पर अगर आपको ये बुक लेनी है, आपको सर्च करना है SSC GD old paper book, ठीक है। आगे मेरा नाम लिख देना तो जल्दी ही मिल जाएगी, विराट सर लिख देना, ठीक है। उसके बाद में अगली जो बुक है, जैसे आप सामान्य ज्ञान की ये बुक तो आप किसी भी एग्जाम के लिए काम में ले सकते हैं। इसमें वन लाइनर टाइप के क्वेश्चन भी है, साथ में ssc gd 2023 वाले सारे क्वेश्चन भी ऐड किए हुए, ये बुक भी आप ले सकते हैं। इसके अलावा ये जो तीन बुकें हैं, इसमें से इस समय आपके पास में एक तो मैथ की बुक होना बहुत जरूरी है और एक रीजनिंग की। साथ में इसमें देखो एक चीज और लिखी हुई है, ओरिजिनल पेपर 2023, यानी ssc gd में मैथ के जितने भी पेपर हुए थे वो सारे के सारे इस बुक में ऐड किए गए हैं, और 2023 में जो रीजनिंग के हुए थे वो भी सारे इस बुक में ऐड किए गए हैं। साथ में सामान्य हिंदी। अब देखो ओल्ड पेपर की बुक आने के बाद में सबसे पहले आपके उस कम से कम 10 पेपर आपको उससे तैयार करने हैं। 10 पेपर मतलब लगाना है, पढ़ना है, देखना है उसको, तब आपको समझ में आने लग जाएगा कि हिंदी किस प्रकार की आती है, मैथ किस प्रकार की आती है, रीजनिंग किस प्रकार की आती है। ये चीजें आने बहुत जरूरी है। अब मैं आपको बताता हूं, अगर आपको आज से ये क्लियर करना है कि 100% हमको तो नौकरी लेनी ही लेनी है, अगर आप 100% इस चीज के पीछे पड़ जाओ क्योंकि चाहे कुछ भी हो जाए हमारा नंबर इस बार पक्का है या लेना ही लेना है। कई बार ऐसा होता है कि सिर्फ छोटी सी चूक के कारण आप पॉइंटों से रह जाते हैं, कहीं एक नंबर से, दो नंबर से, चार नंबर से, यानी छोटे छोटे अंकों से आप रह जाते हैं। और फिर उसका खामियाजा ये होता है कि फिर आपको 2 साल, 4 साल, मतलब बार बार निरंतर मेहनत करनी पड़ती है। आप सोचिए एक बार अगर आप दो चार नंबर से भी रह गए तो आपको चार दो साल भी इंतजार करना पड़ सकता है, चार साल भी इंतजार करना पड़ सकता है, समझ गए। तो इस प्रकार का पश्चाताप ना हो, इसलिए आज से ही ये ठान के सबसे पहले अपने आप पे विश्वास रखो कि मैं कर सकता हूं, क्योंकि ssc gd एक ऐसी वैकेंसी है जिसमें बहुत आसान सिलेबस है, यानी आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि सारा का सारा जो सिलेबस है वो टेंथ पास सिलेबस है, ठीक है, टेंथ पास सिलेबस है। यानी जो बच्चा कुछ भी नहीं जानता, आज जीरो है, वो भी हीरो बन सकता है ssc gd में, इसमें कोई संदेह नहीं। ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, वास्तविक बात है। किसी को कुछ भी नहीं आता तो वो भी अगर छह महीना डेली अगर छह घंटे भी पढ़ ले, लाड लो ssc gd के लिए मैं बताऊं, अग्रिम बैच चल रहा अभी ssc gd 2023 वाले के लिए, तो जो बच्चे उस बैच से नहीं जुड़े उस बैच से भी जुड़ सकते हैं। Commando Academy APPLICATION पर अवेलेबल है। और अगर आप इस बैच से जुड़ जाते हैं तो एक तो आपके जितने भी मैंने बुकें बताई वो बुक सॉल्यूशन हो जाता है उस बैच में, साथ में आपको हंड्रेड टेस्ट मिल जाते हैं देने के लिए, और उसके अलावा पूरा का पूरा कोर्स आपको तीन महीने में हो जाएगा। तो तीन माह में जब आप कोर्स कर लोगे, आपके पास में तीन माह और रहेंगे रिवीजन के लिए, इससे ज्यादा क्या चाहिए, फिर आपका नंबर भी पक्का हो सकता है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले डिसाइड करना कि हाँ मैं कर सकता हूं, मन में विश्वास होना चाहिए, क्योंकि जिस इंसान के मन में ही शक रहता है वो कभी सक्सेस नहीं हो सकता। जब आप तैयारी में उतर गए, पहली चीज ये है कि हाँ मैं नंबर मार लूंगा, इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए। और कॉन्फिडेंस नहीं, लेकिन हाँ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होगा आप जिंदगी में कुछ भी नहीं कर सकते, विशेष ध्यान रखने वाली बात। अब मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले आपको तैयार करने वाला सब्जेक्ट है मैथ, क्योंकि इस ये सब्जेक्ट समय लेता है। आप जीरो है तो सबसे पहले जरूरी है ये सब्जेक्ट। इस सब्जेक्ट में मैं आपको पांच टॉपिक बता रहा हूं जिनको आज को अभी से तैयार करना है। सबसे पहला टॉपिक प्रतिशत, क्योंकि जब तक आप प्रतिशत क्लियर नहीं करेंगे आगे की मैथ कुछ होगी नहीं आपसे। और सबसे ज्यादा ssc gd में इसी टॉपिक के क्वेश्चन आते हैं दो, ठीक है। दूसरा जो टॉपिक है वो है चक्रवृद्धि ब्याज, दो क्वेश्चन हर एक पेपर में। तीसरा जो औसत, दो क्वेश्चन हर एक पेपर में। संख्या पत्ती, ये एक क्वेश्चन आता है, लेकिन संख्या पत्ती नंबरों का आपको नॉलेज होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक आप नंबर सिस्टम और प्रतिशत नहीं समझोगे आप आगे कुछ नहीं कर पाओगे। साधारण ब्याज आसान है, आप इसको तैयार कर लेते हो, लेकिन मैं आपको बताऊं पिछले ssc gd में लगभग सौ पेपर में दस क्वेश्चन इसके बस, ज्यादा क्वेश्चन आए थे चक्रवृद्धि ब्याज के, प्रतिशत, औसत, अनुपात, समानुपात, दो क्वेश्चन हर एक पेपर में। ये देखो एक, दो, तीन, चार और एक लाभ हानि, दो क्वेश्चन हर एक पेपर में। ये पांच टॉपिक ये आपको सबसे पहले कवर करने हैं। उसके बाद में सबसे हार्ड टॉपिक है क्षेत्रमिति। इसका एक क्वेश्चन, मतलब ये मान के चलो चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, एक क्वेश्चन इसका पक्का आना है। ये क्लियर टॉपिक है, इनको क्लियर करना आपको। आज से रट्टा मारना शुरू कर दो, मेहनत करना शुरू कर दो, बार बार अभ्यास करो, ये हो ही जाएगा। नाव द्वारा समय और दूरी कार्य, इन तीनों टॉपिकों से मिलाकर एक क्वेश्चन बनता, तो इसको आप बाद में भी कर सकते हो और आसान भी है, बहुत हार्ड टॉपिक भी नहीं है, ये आप बाद में भी कर सकते हो। सरलीकरण, ये तो पहली परिभाषा है, ये नहीं करने तो आपको सभी है, लेकिन जो मैं टॉपिक पे ध्यान दिया जिन पे दो दो लिखा हुआ है वो सबसे पहले करने हैं। सरलीकरण के बिना तो आप मैथ में कुछ नहीं सीख सकते। मान के चलो दो और दो चार होते हैं, ये भी पता नहीं चलेगा जब तक आप सरलीकरण नहीं सीखोगे। पहाड़े आपको आना बहुत जरूरी है। जब भी आप मैथ की तैयारी करो सबसे पहले है कि आपको एक से लेकर तीस तक के पहाड़े कंठस्थ हो। कंठस्थ का मतलब अगर आपसे कोई कुछ भी पूछ ले उस पहाड़े में क्षण भर में आंसर आए। पहाड़े आपको याद होने चाहिए। एक से तीस तक के वर्ग आपको याद होने चाहिए, एक से तीस तक के घन आपको याद होने चाहिए। ये तीन चीजें पहली चीज है कि आपको याद होनी ही चाहिए। और फिर बाद में प्रतिशत का रेशियो, ठीक है। जब आप APPLICATION में अग्रिम बैच में क्लास से लोगे तो वहां पर इनके रेशियो लिखा हुआ है कि कितने परसेंट का कितना क्या रेशियो रहता है, वो बहुत जरूरी है। ये करते ही ये मान के चलो आप मैथ तैयार कर सकते हो। आप मुझे बताओ पांच टॉपिक, एक टॉपिक को पांच बार पढ़ लोगे दो महीने में, फिर भी याद नहीं होगा क्या? फिर भी वो चीज समझ में नहीं आएगी क्या? सवाल ही पैदा नहीं होता। जब तक आपको समझ में नहीं आए पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ, आराम से क्लियर कर सकते हो। और ये पांच टॉपिक कर लिए, इसका मतलब है मैथ में तुम्हारा बेड़ा पार है। अगला है रीजनिंग। रीजनिंग के लिए सबसे जरूरी पहाड़ा, वर्ग, घन। अगर वो चीजें जो मैथ में काम आ रही वो अगर आपने इधर कर ली तो आप ये भी सीख जाओगे। इसमें सबसे ज्यादा जो आपको प्रैक्टिस करनी है तो कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन सबसे ज्यादा, सीरीज के सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, रक्त संबंध का पक्का, एक बैठक व्यवस्था हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन था इसका, ये लुप्त पदों को जाने वाला ना ये भी, और ये जो आरेख है हर एक में एक आया है प्रतिबिंब का, और कथन निष्कर्ष। ये जो आठ टॉपिक है ये तो आपको किसी भी कंडीशन में मतलब इनका अभी से आपको अभ्यास करना ही करना। जब आप अभी से इनका अभ्यास करोगे तो आपका बेड़ा पार हो जाएगा। भाई बहुत आसान होती है रीजनिंग तो। आप अभी से अगर अभ्यास करना अगर शुरू कर दोगे तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि आप झंडे गाड़ दोगे। ठीक है, आगे चलते हैं। हिंदी, मैं ये बोलता हूं इस समय आपको हिंदी पढ़ने की जरूरत नहीं है, इस समय कोई जरूरत नहीं है। आप हिंदी जब नोटिफिकेशन आ जाए उस समय पढ़ लेना, इस समय आपको हिंदी की बुक देखने की जरूरत नहीं है। ssc gd की अगर आप तैयारी करते हैं, अगर आप नॉर्मली दिन में अगर एक घंटा पढ़ते हैं तो बहुत है।
ना भी पढ़े तकलीफ नहीं, अगर पढ़ते हैं तो एक घंटा बहुत है। जब आप जो बेच में लाइव क्लास ले रहे हो ना वो बहुत है, उसके अलावा आपको कुछ लेने की जरूरत नहीं। या चलो यहाँ बेच में या कहीं पे भी बेच में या किसी भी जो बच्चा ऑनलाइन किसी कोर्स में या किसी अकेडमी में या कोचिंग में नहीं पढ़ रहा है उसको एक घंटा डेली हिंदी पढ़नी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं, बाकी हो जाएगा। क्योंकि इसमें ज़्यादातर जो पार्ट होता है, आप एक बार जो रात को आठ बजे वाली क्लास है उसमें लाइव जुड़ना, आपको पता चल जाएगा कि हिंदी में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। और जब आप ओल्ड पेपर वाली वो बुक ले लोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा कि हिंदी तो पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये तो अंतिम के जो तीन महीने उसमें थोड़ा थोड़ा सा पढ़ लेना, हंड्रेड परसेंट काम हो जाएगा। ओल्ड पेपर वाली बुक आपके पास में सबसे पहली चीज है वो होनी चाहिए, उसके बिना तैयारी नहीं कर पाओगे लाड, तो कभी नहीं कर पाओगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। अब आती है जीके। जीके में सबसे जरूरी है आपको करंट जीके से हमेशा अपडेट रहना। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं कि हम करंट जीके अंतिम समय में पढ़ लेंगे, नहीं, आपको हर रोज अखबार पढ़ना चाहिए, करंट जीके वहीं से आती है, तैयार हो जाएगी। बाकी आपको करंट जीके से अभी से अपडेट रहना है। अभी से अपडेट रहोगे तो इसके चार से पांच क्वेश्चन आएंगे तो वो सारे के सारे सही हो जाएंगे, नहीं तो फिर सारे सही नहीं होंगे और अंतिम समय में रट नहीं पाओगे, क्योंकि करंट जीके कोई रटने वाली चीज नहीं। अभी से अपडेट रहना, आपको चीजें देखता रहना, क्या चल रहा है देश में विदेश में, इन चीजों को अभी अभी जैसे जी ट्वेंटी चल रहा है तो आपको इसके बारे में पूरा नॉलेज होना चाहिए। साथ ही पॉलिटिक्स है उसको कंप्लीट करना, अनुच्छेद हो गए, संविधान हो गया, संविधान की प्रस्तावना हो गई, ये सब चीजें आपको अभी से क्लियर करनी है, धीरे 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 चीजें, क्योंकि इसमें से दो दो क्वेश्चन पक्के हर एक पेपर में आए हुए हैं। जब आप क्लास लोगे जीके की आपको पता चल जाएगा, और करंट जीके भी। इसके अलावा जो विज्ञान है इसके आप वन लाइनर क्वेश्चन पढ़ो, वन लाइनर या ऑब्जेक्टिव, और साथ स्टेटिक जीके आप अभी तैयार करो, क्योंकि स्टेटिक जो जीके है ये बदलती नहीं है, इतिहास बदलता नहीं है, भूगोल बहुत कम बदलता है, सिर्फ करंट जीके के अलावा बदलता क्या। तो अभी से इन चीजों के रट्टा मारना शुरू कर दो। अगर आप जब इन चीजों के रट्टे मारना अभी से शुरू करोगे, पढ़ना शुरू करोगे, तो आपकी इतनी अच्छी तैयारी हो जाएगी कि आपको तीन महीने बाद में ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा। जिस दिन आप फॉर्म भरने जाओगे ना, उस दिन आपको ये कॉन्फिडेंस रहेगा कि मैं हंड्रेड परसेंट नंबर ले आऊँगा। ठीक है, तो इससे बड़ी कोई बात हो नहीं सकती। विशेष ध्यान रखना लाडलो की ओल्ड पेपर की जो बुक है आप सभी के पास में होनी चाहिए। इसका कोई ये मकसद नहीं है मेरा कि आप मेरी ही बुक लो, कोई भी लो, लेकिन ओल्ड पेपर की बुक लेना है तो होनी चाहिए। अगर ये ओल्ड पेपर वाली बुक लेते हो, इसकी बस ये है कि मैं इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूँ, पूरा अपडेटेड वर्जन है, पूरा पूरा दो हज़ार तेईस वाले प्रश्न पत्र है, इसमें पूरे की पूरी जो चीज़ें मेरे हस्तलिखित है बुक है, यानी हाथों से लिखी हुई बुक है। इसके अंदर जो मैटर है उसकी सौ परसेंट गारंटी की, पूरा संपूर्ण जो मैटर है बिल्कुल एक नंबर है। ठीक है, तो ये लेते हो तो अब दूसरे किसी पब्लिकेशन की आप लेते हो तो भी आप ले सकते हो, होनी चाहिए मेरा कहने का मतलब। अगर आपको विश्वास है दूसरे की भाई ये भी अच्छी बुक निकालते तो उनकी भी ले लो, लेकिन सबसे पहली चीज ये, ठीक है। अगर आपको ये लेनी तो आप Flipkart या अमेजन से ले सकते हो, बुक का नाम सर्च करके S S C G D old paper book. ठीक है लाडलू, जय हिंद, जय भारत।